Welcome back दोस्तों, क्या हाल है आप सबका। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। हाँ तो भाई लोग, Lucifer season 5 part 2 release हो चुका है। एक तो मुझे इन पार्ट्स की नहीं समझ आती कि एक सीजन को दो पार्ट्स में डिवाइड करने का क्या मकसद है। और मैं आपको इन्फॉर्म करता चलूं कि अब आगे आने वाले नेटफ्लिक्स के ज़्यादातर सीजन हमें पार्ट्स में ही देखने को मिलेंगे। यार that's not good. I wish के एक सीज़न को दो तीन माह लंबा कर दिया जाए, लेकिन उसको एक ही दफ़ा अपलोड किया जाए ताकि देखने वाले उसे एक ही बार में देख लें, उन्हें वेट ना करना पड़े। दोस्तों इस बारे में आपकी क्या राय है मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। बात कर लेते हैं Lucifer season 5 part 2 की। तो यार इसकी हिट होने के पीछे सिर्फ एक वजह है और वो है इसका कॉन्सेप्ट, इसकी स्टोरी लाइन। मतलब चेक करिए, डेविल दुनिया में आता है और वो आगे क्या क्या करता है वो सब आप बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। सीजन 5 पार्ट 2 वहीं से शुरू होता है जहां पर सीजन 1 एंड हुआ था, यानी lucifer और उसका भाई माइकल, इन दोनों के आपस में कोई आर्ग्यूमेंट्स चल रहे होते हैं, कोई फाइट चल रही होती है। वहीं पर इन दोनों का बाप यानी बिग डेविल दुनिया में आ जाता है और वहीं पर सीजन 5 पार्ट 1 की एंडिंग हो जाती है और वहीं से आगे शुरू होता है पार्ट 2। तो आपको बताते चलूं, पार्ट 2 की टोटल 8 एपिसोड है और हर एपिसोड की लेंथ तकरीबन 1 घंटे के लगभग है। आप इसे नेटफ्लिक्स पर देख सकते हैं। मजे की बात, आप इसे नेटफ्लिक्स पर हिंदी में भी देख सकते हैं और इसका हिंदी वर्जन भाई बहुत ही कमाल का है। अगर मैं बात करूं स्टोरी लाइन की तो यार बस जरा सा हिंट दूंगा कि lucifer और माइकल, इन दोनों का बाप दुनिया में आ चुका होता है और उसका मकसद सिर्फ एक होता है, रिटायरमेंट लेने का, मतलब डेविल के होते से रिटायरमेंट लेने का। तो दोस्तों अब lucifer और माइकल दोनों में से कौन बिग डेविल बनेगा, यही है स्टोरी। और इसमें आपको देखने को मिलने वाला है भाई बहुत ही कमाल का इमोशन, थ्रिल और सस्पेंस। स्पेशली भाई लोग जो इमोशनल सीन डाले गए हैं ना, अगर आप नॉर्मल दिल को हुए तो आपको रोना आ जाएगा, मतलब कि कमाल के इमोशनल सीन्स। बाकी भी बहुत अच्छा था। अगर मैं बात करूं एक्टिंग की तो यार मतलब कि सीजन 1 में अगर इनकी आप एक्टिंग देते हो और सीजन 5 में देखें तो बिग डिफरेंस, मतलब सीजन 5 में इनकी सबकी एक्टिंग बहुत कमाल की हो चुकी है। बात करूं अगर मैं बीजीएम की तो भाई lucifer का बीजीएम बहुत नहीं बहुत ज्यादा अच्छा है, एवरेज से बहुत ऊपर है। तो भाई जिन जिन लोगों ने Lucifer season 5 part 2, तो इतना लंबा नाम है भाई, ये देख लिया है, मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपको ये सीजन कैसा लगा। वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगली आने वाली वीडियो तक अपना ख्याल रखिएगा। Thanks for watching, खुदा हाफिज़।